Hello friends, welcome back to my YouTube channel TECHNO TERMS. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि realme 8 फ़ोन में ऐप्स को परमानेंटली डेटा के साथ हमेशा के लिए डिलीट कैसे करें। तो फ्रेंड्स, ऐप को परमानेंटली डेटा के साथ डिलीट कैसे करते हैं वो जानने के लिए इस वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक देखें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे आगे भी आपको नए वीडियोस मिलते रहे। फ्रेंड्स, realme 8 में ऐप्स को परमानेंटली डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर नीचे ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखेगा, आपको उसको ओपन कर लेना है। ऐप मैनेजमेंट को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको app list, default app, permission manager, auto launch, बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको जो फर्स्ट ऑप्शन ऐप लिस्ट मिलेगा, आपको उसको ओपन कर लेना है। ऐप लिस्ट ओपन करने के बाद आपको जिस भी ऐप को डेटा के साथ परमानेंटली डिलीट करना है, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स है वो सारे ऐप्स आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। ऐप्स को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको ऐप्स को ओपन कर लेना है। ऐप्स ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे तीन से चार ऑप्शंस दिखेंगे, storage usage, data usage details, battery usage. आपको यहाँ पर स्टोरेज यूसेज पर क्लिक करना है। स्टोरेज यूसेज पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे यहाँ पर दिख जाएगा टोटल ये 128 एम बी की गेम है और इसका डेटा यहाँ पर इसमें एडिशनल 9.3 एम बी है। तो डेटा को निकालने के लिए आपको क्लियर डेटा पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको ओपन पर प्रेस कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हो जो एडिशनल डेटा था वो यहाँ पर ज़ीरो हो गया है। अब आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको अनइंस्टॉल कर देना है। फ्रेंड्स, ये गेम आपके फ़ोन से डेटा के साथ अच्छे से अब अनइंस्टॉल हो गई है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, जिससे आगे भी आपको नए वीडियोस मिलते रहे।